एंजल ब्रोकिंग, जिसे अब जो है एंजल ब्रोकिंग लिमिटेड भी कहा जाता है, एंजल ब्रोकिंग एक India based full service stock broker company है। इस कंपनी की जो शुरुआत है दोस्तों उन्नीस सौ सतासी में हुई थी और आज की डेट में 2023 चल रहा है। इसका मतलब यह है कि ये कंपनी आपको जो पिछले 35 से 36 सालों से अपनी इस सेक्टर में सर्विस दे रही है। इस कंपनी का जो हेड ऑफिस है वो मुंबई के अंदर है। पिछले कुछ सालों में Angel One ने अपना जो मेन फोकस है दोस्तों वह फ्लैट ब्रोकरेज के ऊपर रखा है। ये जो एक पुरानी कंपनी है, कस्टमर का ट्रस्ट भी इसके साथ जुड़ा हुआ है, जिससे कि एंजल ब्रोकिंग आज की डेट में एक पैसा वसूल stock broker के रूप में उभर कर सामने आया है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि यह जो एक फुल सर्विस ब्रोकर है जो अपने ग्राहकों को कम ब्रोकर फी के साथ मुफ्त रिसर्च, टिप्स और ऑफलाइन जो है प्रेजेंस भी देते हैं। यानी इनके जो है ऑफलाइन स्टोर भी आपको मिलते हैं, वहां पर जाकर भी आप जो है सपोर्ट या हेल्प ले सकते हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके साथ जो है शेयर करूंगा Angel One Demat account के बारे में full detail, account opening charges क्या है, AMC Charges क्या है, इंट्राडे या फ्यूचर और ऑप्शन में अगर आप जो है ट्रेड करते हैं तो फिर आपको यहाँ पर कौन-कौन से चार्ज देने पड़ते हैं। वीडियो को जो है कंप्लीट जरूर देख लेना, जिससे कि आप ये तय कर सके कि ये कितना अच्छा या बुरा ऑप्शन है, ताकि वीडियो के एंड में आपको ये भी पता चल जाए कि आज की डेट में अगर आप जो है Angel One में अपना Demat अकाउंट ओपन करते हैं तो क्या सही है क्या गलत है। तो देरी नहीं करते हैं, वीडियो को जो है स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जब भी आप कहीं पर Demat अकाउंट जो है ओपन करते हैं तो आपको जनरली अकाउंट ओपनिंग फी जो है देनी पड़ती है, लेकिन यहाँ पर आपसे कोई भी अकाउंट ओपनिंग फी नहीं ली जाती है। यानी यहाँ पर अकाउंट ओपन करना एकदम फ्री है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर जो है अपना अकाउंट जो है ओपन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों सबसे ज़्यादा डर जो है लोगों को लगता है वो है AMC Charges से, यानी जो अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस आपसे लिए जाते हैं आपको उनसे डर लगता है, क्योंकि कई सारी कंपनी आपसे बहुत सारा पैसा जो है चार्ज कर लेती है इस AMC Charges के नाम पे। Angel One में भी आपको जो है अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस जो है देने पड़ते हैं और कई केस में नहीं देने पड़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कहाँ पर आपको ये चार्जेस देने पड़ते हैं और कहाँ पर नहीं देने पड़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि Angel One जो है काफ़ी पुरानी कंपनी है। यहाँ पर जब आप जो अपना Demat अकाउंट जो है ओपन करते हैं तो फर्स्ट ईयर में आपसे कोई भी AMC Charges नहीं लिए जाते हैं। सेकेंड ईयर में अगर आपका अकाउंट जो है BSDA category में आता है तो वहाँ पर आपके Demat अकाउंट में अगर बैलेंस है, होल्डिंग है पचास हज़ार से कम है, तो उस केस में आपसे कोई भी AMC Charges नहीं लिए जाते हैं।
लेकिन अगर आपकी जो होल्डिंग वैल्यू है पचास हजार से लेके दो लाख के बीच में है तो आपको यहाँ पर एक साल के अंदर वन हंड्रेड रुपीज प्लस टैक्स जो है पे करना पड़ेगा, यानी आप जो पर मंथ आठ रुपये तैंतीस पैसे पे करने वाले हो एमसी के नाम पे। और अगर आपका जो अकाउंट है नॉन बीएसडीए कैटेगरी में आता है, मतलब आपके अकाउंट में जो होल्डिंग वैल्यू है, बैलेंस है दो लाख से ज़्यादा है, उस केस में आपको यहाँ पर जो है ट्वेंटी रुपी प्लस टैक्स जो है पर मंथ AMC Charges देने पड़ेंगे, यानी तेईस रुपये साठ पैसे आपको देने पड़ते हैं। इसके बाद बात करते हैं डीबी चार्जेस। डीबी चार्जेस आपको यहाँ पर बीस रुपये पर डेबिट ट्रांजेक्शन देना होगा, पचास रुपये पर डेबिट ट्रांजेक्शन आपको देना होगा जब आपका अकाउंट जो है बीएसडीए कैटेगरी में आता है। प्लेज क्रिएशन क्लोजर चार्जेस की बात करें दोस्तों, यहाँ पर आपको जो है बीस रुपए पर आईएसआईएन देना होगा और पचास रुपए पर आईएसआईएन देना होगा जिनका अकाउंट जो है बीएसडीए कैटेगरी में आता है। अगर आप इस अकाउंट को यूज कर कॉल एंड ट्रेड करते हैं, ऑफलाइन ट्रेड करते हैं, तो आपको यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि आपको बीस रुपये पर ऑर्डर जो है चार्ज देना होगा। दोस्तों अब मैं आपके साथ जो है शेयर करने वाला हूं कि Angel One में आपसे अदर चार्जेस जो है कौन-कौन से लिए जाते हैं और कितने आपसे वो जो है चार्जेस लिए जाते हैं। दोस्तों अगर आप यहाँ पर जो है इक्विटी में ट्रेड करते हैं तो स्टॉक इन्वेस्टमेंट करते हुए तो आपको यहाँ पर कोई भी चार्जेस नहीं देने पड़ते हैं। अगर आप जो है इक्विटी में ट्रेड करते हैं इंट्राडे में, उस टाइम पे आपको जो है बीस रुपए पर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर या फिर जो है जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट जो भी कम होगा वो आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि सेम चार्जेस आपसे फ्यूचर एंड ऑप्शन में भी लिए जाते हैं। करेंसी फ्यूचर में या फिर करेंसी ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तब आपसे बीस रुपए पर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर या फिर जो है जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट जो भी कम होगा वो आपसे लिए जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर Angel One के अंदर स्केयर ऑफ चार्जेस की बात करें तो आपसे जो है बीस रुपए पर ऑर्डर लिए जाते हैं। चेक बाउंस चार्जेस की बात करें दोस्तों, यहाँ पर आप जो है पे करने वाले हो साढ़े तीन सौ रुपए। और इसके बाद मैं आपको बताना चाहूंगा डिले पेमेंट के रूप में आप यहाँ पर जो है डेढ़ परसेंट जो है पे करने वाले हो। ये जो चार्जेस है आपसे पंद्रह दिन में लिए जाते हैं। और दोस्तों इन सभी चार्जेस के साथ आपसे जो है अट्ठारह परसेंट जीएसटी भी चार्ज किया जाता है। दोस्तों Angel One अपनी सर्विसेज आपको अपने ऐप के थ्रू और इनका जो वेब बेस्ड एप्लीकेशन है उसके थ्रू भी जो है सर्विस प्रोवाइड करवाता है। साथ में इनका जो है आपको ऑफलाइन ब्रांचेज भी मिल जाता है। अगर आपको कोई भी इशू आता है, कोई हेल्प चाहिए, कुछ आप जानना चाहते हैं, कोई सपोर्ट चाहिए, उस केस में आप इनके जो ऑफलाइन स्टोर है, आउटलेट है, उन पे जाके कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको वहां पर भी जो है हेल्प मिल जाती है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आप यहां पर जो है Angel One के अंदर अकाउंट कैसे ओपन करें। आप जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर डायरेक्ट जो है अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, अपना फोन नंबर डालकर या इनके ऐप के थ्रू भी जो है ओपन कर सकते हैं। आज के टाइम में दोस्तों Angel One एक बढ़िया ऑप्शन है क्योंकि इनके पास तीस से पैंतीस साल का एक्सपीरियंस और यहाँ पर आपको सबसे बढ़िया ये फुल सर्विस ब्रोकर कंपनी है, तो आपको कई सारे एडिशनल फायदे भी मिलते हैं, इनकी सर्विस भी काफ़ी ठीक ठाक है। अगर आपने Angel One में अपना अकाउंट जो है ओपन कर रखा है तो आप अपना रियल फीडबैक जो है नीचे कमेंट कर कर जरूर शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जो है लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना और चैनल को जो है सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। पेटीएम मनी के बारे में सब जानना चाहते हैं दोस्तों तो आपको यहाँ पर एक वीडियो मिलने वाली है, उस वीडियो को जो है कंप्लीट जरूर देख लेना।